नमस्कार। बी ए द्वितीय वर्ष इतिहास के विद्यार्थियों का डिजिटल कक्ष में स्वागत है। कुंभाकालीन जो कला है, उसका बहुत विस्तृत संसार है। कुंभाकालीन विविध प्रकार की कला, चाहे वह स्थापत्य कला रही हो या मूर्ति कला रही हो या संगीत कला रही हो या चित्रकला रही हो, इन सभी में कुंभा काल में मेवाड़ की विशेष उपलब्धियाँ रहीं। तो स्थापत्य की दृष्टि से भी यदि देखा जाए तो कुंभा ने न सिर्फ़ चित्तौड़ बल्कि कुंभलगढ़ के अतिरिक्त अनेक जगह देवालय स्थापित किए या देवालयों का जीर्णोद्धार कराया। तो इस दृष्टि से भी ये व्याख्यान एक उसमें नहीं किया जा सकता था। अतः मैंने तय किया कि कुंभाकालीन चित्तौड़ का सिर्फ़ मंदिर स्थापत्य कैसा था और कौन कौन से मंदिर थे जिन पर कुंभा के काल में कार्य हुआ। तो आ, मंदिर फिर इसके अलावा स्तंभ भी हैं, बहुत सारा स्थापत्य है। तो आज की इस चर्चा में हम कुंभाकालीन चित्तौड़ के मंदिर स्थापत्य की चर्चा करना चाहेंगे। चित्तौड़ दुर्ग पर कीर्ति स्तंभ के निकटस्थ कुंभ स्वामी का मंदिर है। मूल रूप से यह मंदिर कुंभा के काल से बहुत पहले बन चुका था। इसका नीचे का भाग गर्भ गर्भगृह तथा मंडोवर का कुछ भाग नवीं शताब्दी का है। शेष भाग का निर्माण कुंभा के काल में हुआ। स्पष्ट है, कुंभा ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। कीर्ति स्तंभ का निर्माण तथा कुंभ स्वामी देवालय के जीर्णोद्धार का कार्य अनुमानता साथ साथ हुआ था। जीर्णोद्धार का कार्य सूत्रधार जैता के द्वारा ही संपन्न हुआ था। कुंभलगढ़ प्रशस्त में कुंभ स्वामी के मंदिर की भी प्रशंसा की गई है। सभा मंडप में उपलब्ध प्रतिमाओं पर उत्कीर्ण अभिलेखों से स्पष्ट होता है कि इन प्रतिमाओं को महाराणा कुंभा ने संवत 1505 में स्थापित करवाया था। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के श्लोक संख्या छप्पन में संकेत मिलता है कि इस मंदिर में मूलतः बराह अवतार की प्रतिमा रही थी। चित्तौड़ में उपलब्ध होने वाले मंदिरों में यह सबसे विशाल मंदिर है। इसका निर्माण पर्याप्त ऊँची जगती पर हुआ है। इसके आसपास छोटे छोटे मंदिर हैं जो निसंदेह कुंभाकालीन ही हैं। इस मंदिर में गर्भगृह, सभा मंडप आदि बने हुए हैं तथा गवाक्ष भी हैं। बाहरी भाग में रखी हुई सामग्री संभवतः अन्य मंदिरों से लाई गई है। मंडोवर भाग में कतिपय नर्तकियों की प्रतिमाएँ हैं। इस मंदिर को मीराबाई का मंदिर भी कहते हैं।
राजमहलों के सामीप्य एवं दुर्ग के प्रमुख मंदिर के कारण संभव है कि उस मंदिर की विशेष मान्यता रही हो। दूसरा जो प्रमुख मंदिर आता है वो श्रृंगार चवरी का मंदिर आता है। यह चित्तौड़ दुर्ग का दूसरा श्रेष्ठ मंदिर है जिसका जीर्णोद्धार महाराणा कुंभा द्वारा करवाया गया था। मूल रूप से इस मंदिर का निर्माण तेरहवीं शताब्दी में हुआ। ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ जिस प्रतिमा को प्रतिष्ठापित किया गया था वह खंडित हो गई थी। यह अष्टापद व्यवस्था तथा सर्वतोभद्र प्रतिमाएँ यहाँ लगी होने का अनुमान है। ऐसा भी आभास होता है कि जीर्णोद्धार के समय दो द्वार बंद कर दिए गए और उनमें जालियाँ लगा दी गईं। अब मात्र दो ही द्वार हैं। मंदिर में उपलब्ध अभिलेख से प्रतीत होता है कि मंदिर का जीर्णोद्धार भंडारी श्रेष्ठी बेला ने करवाया था। यह उपलब्ध लघु अभिलेखों से प्रतीत होता है कि विक्रम संवत 1510 तथा विक्रम संवत 1512 में यहाँ अन्य श्रेष्ठियों द्वारा प्रतिमाएँ स्थापित करवाई गई थी। महावीर प्रसाद यानी जैन कीर्ति स्तंभ के निकट महावीर प्रसाद का जीर्णोद्धार गुणराज नामक श्रेष्ठी ने करवाया था। जीर्णोद्धार का यह कार्य महाराणा मोकल की अनुमति से संवत 1480 ईस्वी में प्रारंभ करवाया गया तथा संवत पंद्रह चौदह सौ पचानवे चौदह सौ पचानवे में जीर्णोद्धार का कार्य संपन्न हुआ। सोम सौभाग्य काव्य से ज्ञात होता है कि जीर्णोद्धार हो जाने पर इस मंदिर की प्रतिष्ठा सोम सुंदर सूरी द्वारा की गई। इस देवालय के संबंध में एक रोचक तथ्य यह है कि यह मंदिर मूलतः दिगंबर मंदिर था तथा महाराणा कुंभा के समय तक आते आते जब दिगंबर संप्रदाय का प्रभाव समाप्त हो गया, तब यह श्वेतांबर मंदिर बना दिया गया, क्योंकि जीर्णोद्धार का कार्य श्वेतांबर संप्रदाय के श्रावकों द्वारा करवाया गया था। दुर्ग पर अन्य सभी जैन मंदिर खरतरगच्छ, अचलगच्छ आदि के हैं, लेकिन तपागच्छ जैन संप्रदाय का यह एकमात्र मंदिर है। मंदिर पर एक शिलांकित प्रशस्ति भी रही थी, लेकिन कालांतर में वह नष्ट हो गई।
संवत 1508 में उसकी प्रतिलिपि अवश्य उपलब्ध है। अकबर के आक्रमण के समय यह मंदिर नष्ट कर दिया गया था। अतः वर्तमान में मंदिर का गर्भगृह एवं गूढ़ मंडप ही उपलब्ध है। सतबीस देवरी। कुंभ श्याम मंदिर के सामने प्राचीन जैन मंदिरों का एक समूह उपलब्ध है, जिसे सतबीस देवरी कहा जाता है। इन मंदिरों में से कुछ कुंभाकालीन तथा शेष महाराणा रायमल कालीन प्रतीत होते हैं। जीर्णोद्धार हो जाने के कारण इनकी प्राचीनता समाप्त हो गई है। फिर भी कुछ भाग अपने मूल रूप में उपलब्ध है, जो कुंभाकालीन कला की स्थिति का ज्ञान कराते हैं। इन मंदिरों की सामान्य योजना श्वेतांबर जैन मंदिरों के समान ही है, जिनमें गर्भगृह, गूढ़ मंडप, बिक मंडप, श्रृंगार चौकी आदि भाग बने हुए हैं। इनमें सात मूर्तियों में से कुछ महाराणा मोकल, कुछ कुंभा तथा शेष महाराणा रायमल कालीन है। तो कुंभाकालीन जो स्थापत्य कला है वो अपने आप में विशिष्ट प्रकार की है। इसमें हमने इस व्याख्यान में कुंभाकालीन मंदिर स्थापत्य की जो चर्चा की वह चित्तौड़ के संदर्भ में सिर्फ है। तो समाजता इस व्याख्यान में जिन मंदिरों का हमने उल्लेख किया वो सभी चित्तौड़ में ही स्थित रहे हैं और इन मंदिरों के साथ साथ अन्य मंदिर भी हैं जिनका हम उल्लेख बाद में करेंगे। तो समाजता आज हमने इस व्याख्यान में जिन मंदिरों की की चर्चा की उसमें कुंभ स्वामी मंदिर, श्रृंगार चंवरी मंदिर, महावीर प्रासाद जैन मंदिर जो तपागच्छ से संबंधित है और एकमात्र यह तपागच्छ संप्रदाय का मंदिर है, सतबीस देवरी मंदिर की चर्चा इस व्याख्यान में की। और अगले व्याख्यान में हम कुंभाकालीन जो अन्य मंदिर हैं चित्तौड़ के अलावा उनकी चर्चा करेंगे। तो अभी चित्तौड़ में जो कुंभाकालीन अन्य स्थापत्य है जिसमें कुंभाकालीन जो कीर्ति स्तंभ है उसकी चर्चा दूसरे व्याख्यान में की जाएगी और अन्य जो मंदिर स्थापत्य है उसकी चर्चा करना है, स्तंभ है उनकी चर्चा करना है कीर्ति स्तंभ के विशेष संदर्भ में, तो हम आगे करेंगे। इस व्याख्यान से संबंधित यदि आपके मन में कोई इन मंदिरों, जिन तीन चार मंदिरों की हमने इसमें चर्चा की है, से संबंधित यदि कोई जिज्ञासा है या आपके प्रश्न हैं तो कमेंट बॉक्स में अवश्य अपना कमेंट लिखें या व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से भी हमें आप अपनी जिज्ञासा बता सकते हैं। परीक्षा में आपके यहाँ कुंभाकालीन मंदिर स्थापत्य से अनेक बार प्रश्न आए हैं, जिनमें कभी प्रश्न ये पूछा गया है कि कुंभ स्वामी के मंदिर का निर्माण किसने करवाया, कुंभ स्वामी का मंदिर कहाँ पर स्थित है, या कि महावीर प्रासाद मंदिर कहाँ पर स्थित है, या तपागच्छ से संबंधित चित्तौड़ में कौन सा मंदिर स्थित है। इस तरह के प्रश्न विगत दिनों आपकी बीए की परीक्षा में पूछे गए हैं। साथ साथ अन्य जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उनमें भी कुंभाकालीन मंदिर स्थापत्य पर अनेक बार प्रश्न आए हैं और आमतौर से चित्तौड़ में जो या कुंभलगढ़ में जो इसका स्थापत्य है उससे संबंधित प्रश्न आते हैं। धन्यवाद।